नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके मेरे यूट्यूब चैनल पर। आज के इस सेशन में हम लोग लूसेंट जीके सीरीज़ को आगे की तरफ बढ़ाते हुए टॉपिक सेवन को स्टार्ट करेंगे, जिसमें हमारा टॉपिक रहेगा अंतर्राष्ट्रीय सीमाएं, मानचित्र रेखाएँ, यानी कि इंटरनेशनल बॉर्डर और लाइन ऑफ मैप्स। तो चलिए सेशन को शुरू करते हैं। सेशन को शुरू करने से पहले सबसे पहले हम लोग डिस्कशन कर लेते हैं, हर बार की तरह इस बार भी हम लोगों ने जो टॉपिक कवर कर लिया है वो है भारत में प्रथम पुरुष, भारत में प्रथम महिला, भारत में प्रथम अन्य, भारत में सर्वाधिक बड़ा लंबा ऊँचा, विश्व में प्रथम और विश्व में सर्वाधिक बड़ा छोटा लंबा एवं ऊँचा टॉपिक को हम लोगों ने कंप्लीट कर लिया है। आज जो हम लोग टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं वो रहेगा हमारा अंतर्राष्ट्रीय सीमाएँ, और उसके साथ साथ हम लोग मानचित्र की रेखाएँ भी कंप्लीट करेंगे, क्योंकि दोनों ही बहुत छोटा छोटा टॉपिक है, इसलिए मैंने क्या किया है दोनों को मर्ज कर दिया हुआ है। ठीक है, तो चलिए सेशन को शुरू करते हैं। डुरंड रेखा ये कौन से देश के बीच में है? तो ये अफगानिस्तान और पाकिस्तान के बीच में पड़ने वाली इंटरनेशनल बाउंड्री है, यानी कि अंतर्राष्ट्रीय सीमा है। यहाँ पर आप लोग मैप में देख रहे होंगे, यह है अफगानिस्तान और यह है पाकिस्तान, दोनों के बीच में ये रेड कलर में आप देख रहे हैं, ये है बॉर्डर। ठीक है, आइए कुछ एक्स्ट्रा जानकारी के ऊपर ध्यान देते हैं। डुरंड रेखा जो है वो अफगानिस्तान और पाकिस्तान के बीच की एक रेखा है, जिसकी लंबाई जो है 2640 किलोमीटर है। फोकस करना है मेन पॉइंट पर। ठीक है, यह ब्रिटिश सरकार के सचिव मॉर्टिमर डुरंड और अफगानिस्तान के शासक अब्दुल रहमान खान के बीच में यह समझौता हुआ था। फैक्ट नंबर तीन बोल रहा है, यह समझौता 12 नवंबर अठारह सौ तिरानवे को काबुल अफगानिस्तान में हुआ था। ठीक है, नेक्स्ट, मैकमोहन रेखा। मैकमोहन रेखा भारत और चीन के बीच में एक अंतर्राष्ट्रीय रेखा है। ये रहा वो रेखा, रेड कलर में आप यहाँ पर देख रहे होंगे, ये जो रेड कलर है ये है मैकमोहन रेखा, जो कि भारत और चीन के बीच में बनता है। ये कौन से राज्य में है? ये भारत के जो अरुणाचल प्रदेश है, नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट, वहाँ पर बनता है। ठीक है, आइए थोड़ा सा एक्स्ट्रा जानकारी में ध्यान देते हैं। मैकमोहन रेखा पूर्वी हिमालय क्षेत्र के चीन अधिकृत एवं भारत अधिकृत क्षेत्रों के बीच में चिन्हित करता है। फैक्ट नंबर टू बोल रहा है, उन्नीस सौ बासठ के भारत चीन के युद्ध के बाद इस सीमा को बनाया गया था, ये आपको ध्यान देना है। यह क्षेत्र अत्यधिक ऊंचाई पर पर्वतीय स्थान है, जो मानचित्र में लाल रंग से दर्शाया गया है, जैसा कि यहाँ पर आपको दिखाया गया है। ठीक है, तो नॉर्थ ईस्ट में जो अरुणाचल प्रदेश है वहाँ पर यह सीमा बनती है चाइना के साथ। चलिए मूव करेंगे अगले फैक्ट में। अगला जो रेखा है वो है रेड क्लिफ रेखा। ये कौन कौन से देश के बीच में है? तो भारत और पाकिस्तान के बीच में है, ये आप सभी को पता होना चाहिए। ये रहा वो रेखा, आप यहाँ पर देख सकते हैं अच्छे से रेड कलर में, मैं पॉइंट आउट कर दे रहा हूँ। येलो कलर से देखिए, ये है वो रेखा जो कि भारत और पाकिस्तान के बीच में चिन्हित किया गया था। यह भारत पाकिस्तान और ये तो हुआ पश्चिमी पाकिस्तान और एक पूर्वी पाकिस्तान है जो कि 1971 के बाद उसे बांग्लादेश नाम दे दिया गया था। ठीक है, पहले 1971 के युद्ध के पहले वो पूर्वी पाकिस्तान के नाम से जाना जाता था। आइए डिटेल में थोड़ा सा अध्ययन करते हैं।
यह रहा कुछ एक्स्ट्रा जानकारी। देखिए, रेड क्लिफ रेखा सर सिरिल रेड क्लिफ के नेतृत्व में बनाई गई थी, ठीक है। 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को यह लागू किया गया था। फैक्ट नंबर थ्री, भारत और पाकिस्तान, पाकिस्तान जो पूर्वी बांग्लादेश, अब बांग्लादेश के नाम से जाना जाता है, अभी जो उन्नीस सौ इकहत्तर के पहले ये पूर्वी पाकिस्तान के नाम से जाना जाता था, ठीक है। पश्चिमी भाग को विभाजित किया गया, यानी कि पश्चिमी भाग में पाकिस्तान और पूर्वी भाग में उन्नीस सौ इकहत्तर के पहले ये पाकिस्तान पूर्वी पाकिस्तान के नाम से जाना जाता था, अब ये बांग्लादेश के नाम से जाना जाता है, ठीक है। तो इसका निर्धारण रेखा कब हुआ था? 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस, ये आपको याद रखना है। और इस रेखा का निर्धारण किसके नेतृत्व में हुआ था? सिरिल रेडक्लिफ के नेतृत्व में हुआ था, इसलिए इसका नाम रेडक्लिफ लाइन रखा गया है। और ये रेखा कौन से देश के बीच में है? तो भारत और पाकिस्तान के बीच में ये रेखा निर्धारित की गई है। चलिए मूव करेंगे। सिगफ्राइड रेखा जर्मनी और फ्रांस के बीच में एक अंतर्राष्ट्रीय रेखा है। यहाँ पर रेड कलर में आप देख सकते हैं, यह सिगफ्राइड रेखा जो कि फ्रांस और जर्मनी के बीच में निर्धारित किया गया है। एक्स्ट्रा फैक्ट यह है, जर्मनी और फ्रांस के मध्य सीमा रेखा है सीगफ्राइड लाइन, ठीक है। चलिए मूव करेंगे। 24 डिग्री समानांतर रेखा, ये भारत और पाकिस्तान के बीच में एक बॉर्डर है। ये जो आप रेखा देख रहे हैं यहाँ पर, ये है 24 डिग्री समानांतर रेखा, यानी कि साढ़े तेईस डिग्री जो रेखा होती है, साढ़े तेईस डिग्री जिसे हम लोग कर्क रेखा कहते हैं, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, इससे थोड़े से ऊपर 24 डिग्री रेखा है जो भारत और पाकिस्तान के बीच में निर्धारित किया गया है। आइए कुछ एक्स्ट्रा जानकारी देखते हैं। पाकिस्तान सीमा निर्धारण के लिए इसे आधार बनाने का पक्षधर है, लेकिन भारत अभी तक इसका कोई निर्धारण नहीं किया है, यानी भारत इसके सपोर्ट में नहीं है। चलिए मूव करेंगे। 20 डिग्री उत्तरीय समानांतर रेखा, यानी कि यह रेखा कौन से कौन से देश के बीच में है? तो लीबिया और सूडान के बीच में ये रेखा बनाती है। आइए देखते हैं मैप में। अफ्रीका कॉन्टिनेंट के दो कंट्री हैं, लीबिया और सूडान, और दोनों के बीच में ये रेखा, ये है 20 डिग्री उत्तरीय समानांतर रेखा। आइए एक्स्ट्रा में फैक्ट में थोड़ा सा अध्ययन करते हैं। यह अफ्रीका, एशिया, हिंद महासागर, प्रशांत महासागर, उत्तरी अमेरिका, कैरेबियन और अटलांटिक महासागर को पार करता है। इसके साथ साथ अफ्रीका में ये लीबिया और सूडान के बीच में भी सीमा बनाता है, ये आपको याद रखना है। जब अफ्रीका कॉन्टिनेंट आ गया है तो चलिए अफ्रीका कॉन्टिनेंट से कुछ एक्स्ट्रा जानकारी और भी देख लेते हैं। टोटल कंट्री जो है अफ्रीका कॉन्टिनेंट में वो है 54 और टोटल जो है कोस्टल, कोस्टल कंट्री वो है 38, ये आपको याद रखना है। अफ्रीका महाद्वीप में टोटल चौवन कंट्री है, जिसमें से 38 देश ऐसे हैं जिसके पास अपना कोस्टल एरिया है, ये आपको याद रखना है, ठीक है।
एरिया के हिसाब से ये दूसरा पोजीशन पे आता है, ठीक है, कॉन्टिनेंट के एरिया के हिसाब से, कॉन्टिनेंट के एरिया के हिसाब से ये वर्ल्ड में इसका दूसरा स्थान है। पहला स्थान अगर बात की जाए तो वो है एशिया, ठीक है, पहला स्थान अगर बात की जाए तो वो है एशिया और सेकंड पोजीशन पे है अफ्रीका। अकॉर्डिंग टू एरिया अगर कंट्रीज़ की हिसाब से बात की जाए तो ये नंबर वन पोजीशन पे है, ठीक है। उसके बाद यूरोप आता है पचास कंट्री के साथ। मूव करेंगे अगले फैक्ट में। 22 डिग्री उत्तरीय समानांतर रेखा मिस्र और सूडान के बीच में है। ये रहा प्रोफाइल फोटो। यहाँ पर मैप में देखिए, यह है इजिप्ट, हिंदी में इसे मिस्र कहा जाता है, और यह है सूडान, ठीक है। तो इजिप्ट और सूडान के बीच में ये एक रेखा है जो इसके सीमा को निर्धारण करता है। ये 22 डिग्री उत्तरीय समानांतर रेखा है। कहने का मतलब है यह है ग्लोब हमारा, मैं यहाँ पर अच्छे से समझा दे रहा हूँ। और ये बीच से एक रेखा गई है जिसे हम लोग इक्वेटर कहते हैं, और यह है उत्तरीय और यह है दक्षिणीय, यानी इक्वेटर के दक्षिण में जितने भी रेखा होंगे उसे दक्षिणीय अक्षांश रेखा हम लोग बोलेंगे और इसके उत्तर में उत्तरीय अक्षांश रेखा हम लोग बोलेंगे। तो यहाँ पर बोला गया है 22 डिग्री उत्तरीय अक्षांश रेखा, यानी यह है जीरो डिग्री। तो इस तरह से बढ़ते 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 22 डिग्री उत्तरीय अक्षांश रेखा जो कि इजिप्ट और सूडान के मध्य से होकर गुजरती है, वहाँ पर सीमा नियंत्रित करती है। यह रहा कुछ एक्स्ट्रा जानकारी। बाईसवां समानांतर रेखा जो पृथ्वी के भूमध्य रेखीय तल से 22 डिग्री उत्तर में है, जैसा कि मैंने आपको बताया, यह है भूमध्य रेखा, भूमध्य रेखा के ये नॉर्थ में है, ठीक है। फैक्ट नंबर टू, ये अफ्रीका, एशिया, हिंद महासागर, प्रशांत महासागर, उत्तरी अमेरिका, कैरेबियन और अटलांटिक महासागर को पार करता है। ये भी आपको याद रखना है। फैक्ट नंबर थ्री, जो कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट, मैंने आपको मैप में बता दिया है, ये किसके किसके बीच में है, तो मिस्र और सूडान के बीच में ये सीमांकन रेखा निर्धारित करती है। नेक्स्ट, 38 डिग्री समानांतर रेखा, ये उत्तर कोरिया और दक्षिण कोरिया के बीच में है। ये रहा उत्तर कोरिया, नॉर्थ कोरिया और यह है साउथ कोरिया, और ये जो आप रेखा देख रहे हैं ये है 38 डिग्री समानांतर रेखा जो कि उत्तर और दक्षिणी कोरिया को अलग करती है। फैक्ट में आते हैं, अड़तीसवां समानांतर रेखा यूरोप, भूमध्य सागर, एशिया, प्रशांत महासागर, उत्तरी अमेरिका, अटलांटिक महासागर को पार करती है। कोरियाई युद्ध के पहले अड़तीसवां समानांतर रेखा उत्तरी और दक्षिणी कोरिया के बीच में सीमा ये बनाई गई थी। याद रखिएगा, कोरियाई युद्ध से पहले ये अड़तीसवां समानांतर रेखा उत्तरी और दक्षिणी कोरिया को डिवाइड किया गया था, ये आपको याद रखना है। चलिए मूव करेंगे आगे की तरफ। उनचास डिग्री समानांतर रेखा, तो यह है संयुक्त राज्य अमेरिका और कनाडा के बीच में एक इंटरनेशनल लाइन है। जैसे कि आप देख सकते हैं मैप में, यह है कनाडा और यह है यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका, और ये जो एक रेखा गई है यही है उनचास डिग्री समानांतर रेखा।
मैगिनोट रेखा, ये फ्रांस और जर्मनी के बीच में एक रेखा है। ये देखिए, ये है मैग्नेट रेखा, रेड कलर में आपको दिख रहा होगा, ये है जर्मनी और ये है फ्रांस। तो ये दोनों के बीच में अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाती है। आइए यहाँ पर देखते हैं, फ्रांस और जर्मनी के मध्य में अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा का नाम मैग्नेट रखा गया है। इसका नाम एंड्रे मैग्नेट के नाम पर रखा गया है, जो 1930 में फ्रांस के युद्ध के मंत्री थे। ठीक है, ये आपको याद रखना है। चलिए मूव करेंगे। हिंडनबर्ग रेखा, ये जर्मनी और पोलैंड के बीच में अंतर्राष्ट्रीय सीमा का निर्धारण करती है। ये आप जो रेड कलर में रेखा यहाँ पर देख रहे हैं, यहाँ पे यह हिंडनबर्ग लाइन जो कि जर्मनी और पोलैंड के बीच में है। जर्मनी और पोलैंड के बीच में ये सीमा है जो जर्मन के प्रथम विश्व युद्ध 1917 के दौरान यह रेखा पीछे हट गई थी। ठीक है, नेक्स्ट मैनरहिम रेखा, जिसे मार्जिनल रेखा भी कहते हैं, जो कि रूस और फिनलैंड के बीच में बनता है। ये देखिए, ये है फिनलैंड और यहाँ पर है सोवियत यूनियन यानी कि रशिया। पहले इसे सोवियत यूनियन के नाम से जाना जाता, लेकिन अब इसे रशिया के नाम से जाना जाता है। तो ये रेड कलर में जो आप लाइन देख रहे हैं, यही है मैनरहिम रेखा और मार्जिनल रेखा, जो कि रशिया और फिनलैंड के बीच में बनती है। एक्स्ट्रा जानकारी, लाइन का निर्धारण दो चरण में किया गया था, 1920 से लेकर 1924 और 1932 से लेकर उन्नीस सौ उनचालीस, दो चरण में। ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। मूव करेंगे आगे की तरफ। सत्रहवां समानांतर रेखा, तो ये उत्तर और दक्षिण वियतनाम के मध्य है। जैसा कि आप देख सकते हैं, यह है नॉर्थ वियतनाम और यह है साउथ वियतनाम, उसके मध्य से एक रेखा गई है जिसे सत्रहवां समानांतर रेखा कहते हैं। यहाँ पर देखिए, यह है साउथ चाइना सी, यह है गल्फ ऑफ थाईलैंड, क्योंकि यहाँ पर है थाईलैंड, यह है लाओस और यह है चाइना। आइए एक्स्ट्रा फैक्ट में आते हैं। जिनेवा में उन्नीस सौ चौवन में वियतनाम में स्थापित एक सैन्य सीमांकन रेखा है। याद रखिएगा, ये एक सैन्य सीमांकन रेखा था जो कि जिनेवा समझौता में उन्नीस सौ चौवन में हुआ था। फैक्ट नंबर दो बोल रहा है, उन्नीस सौ छिहत्तर में वियतनाम के एकीकरण के बाद सत्रहवां समानांतर जो है इरिलीवेंट हो गया, यानी कि अब इसे रिलेवेंट नहीं माना जाता है। नेक्स्ट मूव करेंगे, इकतीसवां समानांतर रेखा ईरान और इराक के बीच में है। ये रहा ईरान और ये रहा इराक, तो यहाँ से एक रेखा गुजरती है जिसे हम लोग इकतीसवां समानांतर रेखा कहते हैं। ठीक है, ये एक्स्ट्रा फैक्ट है। इकतीसवां समानांतर रेखा जो है वो उत्तरी अक्षांश इराक और ईरान के बीच में सीमा को चिन्हित करती है। फैक्ट नंबर दो बोल रहा है, ये अमेरिका के लुसियाना और मिसिसिपी राज्यों के बीच में सीमा का सीमांकन भी करती है। ये भी आपको याद रखना है, अमेरिका के लुसियाना और मिसिसिपी राज्यों के बीच में सीमा का सीमांकन करती है। नेक्स्ट, 141 पश्चिमी देशांतर रेखा, यहाँ पर आपको ध्यान देना है, ये देशांतर रेखा है, ठीक है। अब तक हम लोग अक्षांश रेखा के ऊपर पढ़े थे, ये है एक देशांतर रेखा, तो चलिए इसके ऊपर भी ध्यान देते हैं। तो ये अलास्का जो कि यूएसए का हिस्सा है और कनाडा के बीच में सीमांकन करती है। ये जो आप रेड कलर में यहाँ पर ये वाला एरिया देख रहे हैं, ये पूरा का पूरा कनाडा का हिस्सा है, ठीक है। और ये येलो कलर में जो एरिया आप देख रहे हैं ये है यूएसए, और यूएसए का ये वाला भाग जो है उसे अलास्का कहते हैं, ये ऊपर वाला भाग, ठीक है, अलास्का, ये भी यूएसए के अंतर्गत आता है। नेक्स्ट ऑर्डरनिस लाइन, ये जर्मनी और पोलैंड के बीच में ये रेखा बनाया गया है, द्वितीय विश्व युद्ध के बाद इसे निर्धारित किया गया था, ये आपको याद रखना है। अब आइए हम लोग थोड़ा सा इंटरनेशनल बॉर्डर को कंप्लीट करने के बाद अब हम लोग लाइन ऑफ मैप्स में आ गए हैं, यानी कि मानचित्र रेखा है। कुछ मानचित्र रेखा के बारे में भी हम लोग अध्ययन करेंगे, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आइसोबार जो है इसे देखिए, यहाँ पर समताप रेखा है, ये थोड़ा सा यहाँ पर प्रिंटिंग मिस्टेक हो गई, यहाँ समदाब होगा, ठीक है, यहाँ पर समदाब रेखा होगा। तो आइसोबार होता क्या है, समदाब वाले स्थान को मिलाने वाली जो रेखा होती है उसे समदाब कहते हैं। चलिए थोड़ा सा मैप में देख लेते हैं। यहाँ पर देखिए मैप में अलग-अलग हिस्से में जो दबाव यहाँ पर बना गया है अलग-अलग जगह पर, ये सभी एक जैसे दबाव यहाँ पर दर्शाए गए हैं, ठीक है। अलग अलग हिस्से में अलग-अलग जो है यहाँ पर देखिए ये सारे चीज़ जो है एक जैसे दबाव है, एरिया अलग है लेकिन दबाव सेम है, जिसकी वजह से यहाँ पर और उन्हीं सेम दबाव को क्या किया गया है, एक रेखा के द्वारा उसे मिला दिया गया है, तो इसे हम लोग आइसोबार कहते हैं। वायु की समान स्थिति को एक साथ मिला दिया गया है तो आइसोबार हो गया, यानी समदाब रेखा भी कहते हैं। नेक्स्ट आइसोबाथ, आइसोबाथ रेखा, ये देखिए मैप और यहाँ पर फैक्ट है, समुद्र के अंदर समान गहराई वाले स्थान को मिलाकर खींचे जाने वाली ये एक रेखा है। जैसे कि ये एक गहराई वाली स्थान है और ये एक गहराई वाली स्थान है, तो इसको मिलाकर जो रेखा खींची जाती है उसे ही हम लोग आइसोबाथ कहते हैं। नेक्स्ट आइसोब्रंट इंग्लिश में भी दिया गया है, तो देख सकते हैं तूफान के एक साथ आने वाले स्थान की सूचक रेखा है, ठीक है। ये वाला देखिए, ये तूफान को इंडिकेट कर रहा है यहाँ पर, ठीक है, ये वाला एरिया जो है ये तूफान को इंडिकेट कर रहा है, वही यहाँ पर बता रहा है तूफान के एक साथ आने वाले स्थानों की सूचक रेखा है, उसे ही हम लोग आइसोब्रंट कहते हैं। नेक्स्ट आइसोगोनल, आइसोगोनल जो है वो चुंबकीय झुकाव की समान स्थिति दर्शाने वाली रेखा है, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट आइसोहेलाइन, समुद्री जल के खारेपन की समान मात्रा दर्शाने वाली रेखा को क्या कहते हैं हम लोग, आइसोहेलाइन कहते हैं। ये देखिए जैसे कि ये समुद्र की गहराई है, तो यहाँ से यहाँ तक जो है खारापन अलग होगा, यहाँ से यहाँ तक जो है वो खारापन अलग होगा, वैसे यहाँ से यहाँ तक जो है खारापन अलग होगा, तो इन सबको मिलाने वाली जो रेखा होती है उसे हम लोग आइसोहेलाइन लाइन कहते हैं, ठीक है। चलिए, और ये किसे मिलाती है, ये खारेपन को मिलाती है।
नेक्स्ट, आइसोसिस्मल। आइसोसिस्मल क्या है? आइए फैक्ट में देखते हैं। भूकंपीय तीव्रता की समानता वाले स्थानों को मिलाने वाली रेखा को आइसोसिस्मल कहते हैं। यानी कि यहाँ पर जो है भूकंप तीव्रता एक जैसी है, यहाँ पर भी एक जैसी है और यहाँ पर भी एक जैसी है। तो ये सभी को मिलाने वाली जो रेखा है उसे ही हम लोग क्या कहते हैं? आइसोसिस्मल कहते हैं। नेक्स्ट, कंटूर रेखा या समोच्च रेखा, इसे आइसोहाइप भी कहते हैं। समुद्र तल से उच्चवत किसी समान ऊंचाई एवं आकार दर्शाने वाली रेखा होती है ये। यहाँ पर देखिए, जैसे ये समुद्र की तल है, ठीक है, नीचे समुद्र तल है, समुद्र तल से जो एक स्थान यहाँ पर ऊँचा स्थान है, ये एक मान लीजिए ऊँचा स्थान है और ये एक ऊँचा स्थान है, तो ये दोनों को मिलाने वाली रेखा क्या कहलाती है? समोच्च रेखा कहलाती है या फिर कंटूर रेखा कहलाती है, या फिर इसे आप आइसोहाइप भी कह सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर मैप देने का मतलब है ताकि आप अच्छे तरह से समझ पाए। नेक्स्ट मूव करेंगे, आइसोटेक। आइसोटेक क्या है? मौसम मानचित्र पर पवन की समान गति, पवन की जो समान गति है उसे मिलाने वाली रेखा को हम लोग क्या कहते हैं? आइसोटेक कहते हैं। ये आपको याद रखना है। देखिए यहाँ पर अलग-अलग जगह पर ये दो लाइंस के बीच में यहाँ पवन की जो समान गति है एक जैसी है, यहाँ पर भी पवन की गति एक जैसी है, यहाँ पर भी पवन की गति एक जैसी है, तो इन्हें मिलाने वाली रेखा को ही आइसोटेक कहते हैं। मूव करेंगे आगे की तरफ। आइसोथर्मोबात या फिर आइसोपैथीथर्म क्या होता है ये? सागरीय जल की गहराई के अनुसार समान तापमान वाले बिंदुओं को मिलाने वाली जो रेखा होती है उसे हम लोग आइसोथर्मोबात कहते हैं। आइए यहाँ पर देखते हैं, ये फैक्ट देखिए, सागरीय जल की गहराई के अनुसार समान तापमान, यानी जैसे जैसे हम लोग गहराई में जाते चले जाएँगे वैसे वैसे तापमान जो है वो घटता चला जाएगा। ये कॉमन सी जानकारी है, ये आपको पता होनी चाहिए। जैसे ये वाला एरिया देखिए, इस वाले एरिया में ये है सन, सन का जो रेज यहाँ पर पड़ रहा है, ऐसे पड़ने के बाद यहाँ पर इस वाले हिस्से में, इतना हिस्से में जो है वो क्या है, तापमान अधिक होगा, जाहिर सा बात है। और जैसे जैसे हम गहराई की तरफ चलते चले जाएँगे वैसे वैसे टेम्परेचर घटता चला जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर टेम्परेचर मान लीजिए अगर 30 डिग्री है तो यहाँ पर टेम्परेचर हो जाएगा 20 डिग्री। वैसे ही जैसे इस गहराई में इतने दूर तक आएँगे तो यहाँ पर टेम्परेचर हो जाएगा 15 डिग्री, और गहराई में जाएँगे तो यहाँ पर टेम्परेचर हो जाएगा 10 डिग्री। तो वही यहाँ पर बोल रहा है आइसोथर्मोबात क्या होता है, सागरीय जल की गहराई के अनुसार समान तापमान वाले बिंदुओं को मिलाने वाली एक रेखा होती है। तो यहाँ से यहाँ तक जो है रेखा, वो वही जो ये रेखा है उसे ही हम लोग आइसोथर्मोबात कहते हैं, ठीक है। चलिए, आइसोजेरोमाइन ये कौन रेखा होती है? तो यहाँ पर देखिए, ये वह रेखा होती है जो समान वायुमंडलीय शुष्कता वाले स्थानों को मिलाते हुए मानचित्र पर खींची जाती है। शुष्कता वाले मतलब ड्राई एरिया। जैसे कि मान लीजिए यहाँ पर Hyper arid, arid, semi arid और ड्राई एरिया यहाँ पर दिखाया गया है, ठीक है। तो येलो कलर में जो आप देख रहे हैं ये समझ लीजिए ड्राई एरिया है, ये सबसे ज़्यादा ड्राई एरिया है, ये उससे भी कम ड्राई एरिया है। तो जो सबसे ज़्यादा डीप आपको येलो दिखाई पड़ रहा है तो वो रेखा जो है इस तरह से मिला दिया जाता है, ठीक है। और जो सबसे कम डीप वाला है ये वाला रेखा, तो ये रेखा ऐसे मिल गई। तो यही जो है समान वायुमंडलीय शुष्कता वाले स्थानों को मिलाते हुए मानचित्र पर खींचा जाता है, उसे ही हम लोग आइसोजेरोमाइन कहते हैं। तो ये रहा हमारा टॉपिक सेवन, जिसमें हम लोगों ने इंटरनेशनल बॉर्डर और इंटरनेशनल मैप्स को कंप्लीट कर लिया है। इसके बाद हम लोग टॉपिक एट लेकर आएंगे, जिसमें हम लोग आगे की तरफ अग्रसर हो गए Lucent Series में। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद। आप ही लोगों के लिए इतना मेहनत करते हैं क्योंकि लूसेंट पे इतना जानकारी नहीं दिया गया है, सिर्फ फैक्ट दे दिया गया है और एक्स्ट्रा जानकारी हम लोग अपने तरफ से यहाँ पर ऐड करते हैं ताकि एग्ज़ाम में जहाँ से भी क्वेश्चंस बने आपके लिए सुविधा हो कि आप पढ़ के जाइए और अच्छे से क्वेश्चंस का आंसर देकर आइए। वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।